हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे डूप चनल पर तो गाइस आज की सोड़ों में हम आपको उताने वाले हैं कि अगर मोवाइल के डिलिट हुए MP3 सॉंग या आईडियो सॉंग वापस नहीं आ रहा हैं रिकवर नहीं हो रहा हैं तो एक एक यहां से डिलिट करते होंगे जो कि काफी वक्त लगता है यहां से दिखे डिलिट करेंगे यहां से फिलेट करेंगे तो फिलेट नहीं होता है इसलिए कि अगर आपने अपने फाइल मेनेजर से डिलिट कर दिया है तो फिर आपको आपस ला सकते हैं सबसे पहले हम आपको MX Player को open करते हैं यहाँ पर इस folder में दिखाते हैं 5 गाने हैं यहाँ से आप देख सकते हैं गाई इस 5 गाने हैं चलिए हम इसे delete करके आपको require करके दिखाते हैं तो File Manager को open करते हैं फिर यहाँ phone storage में चलते हैं इसी में है फिर यहां पर इस फोल्डर में जाते हैं यहीं पर फिर यहां से सभी गाने को feelings कर लेते हैं फिर यहां पर delete का एक option इस पर किलिँ करते हैं डिलीट कर देते हैं देखिए delete कर दिया हमने अब bike आते हैं MX player को open करते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं गाना delete हो चुका है यहाँ पर नहीं है अब आते हैं back अब अगर गाना को वाफस लाना है तो क्या करना है simply आपको file manager को open करना है फिर से open करने के बाद यहाँ पर थोड़ा नीचे आएंगे तो यह देखिए यहाँ पर phone storage के ठीक नीचे recently deleted नाम का एक option मिलता है आपने phone में चेक कर लेना आपके phone में होगा आपको इस setting पर क्लिक करना है recently deleted क्लिक करने एक बाद सभी गाने यहाँ पर आपको मिल जाएंगे आपको फिलेक्ट कर लेना है जैसे delete करने के लिए करते हैं फिर उपर यहाँ पर फिलेक्ट पर क्लिक कर देना सभी गाने फिलेक्ट हो जाएंगे फिर आपको यहाँ रिकवर पर क्लिक करना है फिर आपको यहाँ पर recover all पर click कर देना है सभी गाने वापस आ जाएंगे देखिए हम चलते हैं phone storage में फिर उसी folder में जहां से हमने delete किया था और यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी गाने आ चुके हैं अब proof के लिए हम अपने MX player को open करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी गाने आ चुके हैं वापस यहाँ पर आप देख सकते हैं यही सब गाने थे तो गास इस तरीके से आप delete हुए गाने को वापस ला सकते हैं तो आज की दूबर से इतना ही विडियो को like और चैनल को subscribe कर लेना एक प्यासा कमेंट भी कर देना थैंक यू